दोस्तों, स्वागत है आपका एम्पलीफायर वर्ल्ड चैनल में। देखिए दोस्तों, कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने एक पीसीबी का डिज़ाइन करके pdf फाइल आप लोगों को दी थी और उसको टेस्ट नहीं किया था। तो उनमें से एक सब्सक्राइबर मिस्टर नंदू, उन्होंने इस pdf को बनाया और टेस्ट किया। तो इनिशियल स्टेज पर देखिए उन्होंने दो चैनल बनाए थे, लेफ़्ट और राइट, उसमें उस तरीके से मैंने दे रखा है। तो वो चालू नहीं हुआ और उन्होंने ये बोर्ड मेरे पास भेजा था एनालिसिस के लिए। तो मैं बता दूं कि पीसीबी का जो डिज़ाइन वगैरह सब सब कुछ करेक्ट है, उसमें कुछ मॉडिफिकेशन किए थे, जैसे जो ओल्ड कंपोनेंट्स नहीं मिल रहे थे उनकी जगह मैंने मॉडर्न कंपोनेंट सजेस्ट किए थे। तो उसमें यहाँ पर एक झीनर डायोड सजेस्ट किया था। तो एक्चुअली ये झीनर डायोड लगाने की वजह से ये बोर्ड चालू नहीं होता है। तो ये झीनर डायोड को आपको नहीं लगाना जब भी आप इस बोर्ड को बनाएंगे। तो मैंने जैसे इसको ये झीनर डायोड हटा दिया तो ये बोर्ड काम करने लग गया। तो ये काफ़ी देर लग गई माथापच्ची करने में, मतलब ये पूरे कंपोनेंट निकाल के चेक करने पड़े एक एक, और उसके बाद दूसरा साइड ब्लैंक था तो सारे उधर ट्रांसफ़र किए एक एक चेक करके, और लास्ट में मुझे पता चला कि जो झीनर डायोड है उसको लगाने की वजह से जो इनपुट trangister है इनको सफिशिएंट करंट नहीं मिल रहा था, इस वजह से ये आगे के trangister को काम नहीं करा पा रहे थे। तो चलिए झीनर डायोड हटाते ही ये बिल्कुल ठीक तरीके से काम करने लग गया। और इसको देखिए तीस पचपन के साथ मैं टेस्ट करने वाला हूँ। अब यहाँ पर देखिए ये बेल कंपनी के तीस पचपन है। तो बेल कंपनी में भी मैं आपको बता दूं कि ओरिजिनल और डुप्लीकेट का बहुत बड़ा मामला चल रहा है। तो इसमें बेल कंपनी में जो बहुत सारे मैन्युफैक्चरर हैं जो trangister बनाते हैं, जो फेक मैन्युफैक्चरर है, बिल्कुल ऐसा ही लेबल लगाएंगे बेल का और आपको सेल करने लगेंगे बेल के नाम से और ज़्यादा रकम वसूलेंगे। लेकिन असल में वो trangister नकली होते हैं, वो सस्टेन नहीं कर पाते हैं। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं किस तरीके से है। तो देखिए ये रहे, ये भी बेल के सैंतीस तिहत्तर trangister है, लेकिन ये फेक trangister है, ये डुप्लीकेट है। और ये रहे यहाँ पर ये ओरिजिनल तीस पचपन के। तो जो तीस पचपन के जो trangister है दोस्तों, ये मैं अपने जो मुझे सप्लाई करते हैं, जो मेरे कंपोनेंट सप्लायर हैं, रिलायबल कंपोनेंट सप्लायर, उनके द्वारा ही लेता हूँ मैं। और वो बिल्कुल ही जेन्युइन trangister, मतलब उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। यानी कि एक पेयर तीस पचपन आपको हंड्रेड वाट गारंटीड देगा। और इसी बोर्ड पर मैं आपको हंड्रेड वाट गारंटीड इस तीस पचपन पर लेकर दिखाऊंगा। तो दोस्तों अभी तक आपने इस तरीके से देखा, ट्रांसफार्मर है उसको पावर सप्लाई दिया, एम्पलीफायर बोर्ड में हम वन किलो हर्ट्ज़ का सिग्नल फीड करते हैं। एक स्टैंडर्ड सेटिंग है one kilo hertz signal feed कर देने से। वहाँ स्पीकर के टर्मिनल पर हम वोल्टेज मेज़र कर लेते हैं। यहाँ पर हमें एक वोल्ट मीटर लगाना पड़ता है।
यहाँ वोल्टेज जो एसी वोल्टेज है, यहाँ पर हमें एसी वोल्टेज मिलेगा। तो ये एसी वोल्टेज और ये स्पीकर का जो लोड रेजिस्टेंस है, उसके हिसाब से हम इसका वाटेज निकालते हैं। लेकिन कई बार स्पीकर लगाने से बहुत शोर होता है, इसीलिए स्पीकर हटाकर हम वहाँ पर हीटिंग एलिमेंट लगा देते हैं। जो स्पीकर वायर है वो चले जाते हैं हीटिंग एलिमेंट पर। हीटिंग एलिमेंट के अक्रॉस में जो वोल्टेज होगा वो एसी वोल्टेज होगा और हीटिंग कॉइल का जो रेजिस्टेंस है वो उसको हम कंसिडर करेंगे। जैसे कि यहाँ पर मान लेते हैं 20 वोल्ट आ रहा है और हीटिंग कॉइल का रेजिस्टेंस चार ओम है, तो हम इसको 20 मल्टीप्लाई बाय 20 करते हैं और डिवाइड कर देते हैं चार से। तो ये चार एकम चार, चार पंचे बीस और बीस पंचे सौ, मतलब बराबर हंड्रेड वाट हो गया। तो इस तरीके से हमें अगर हमारा चार ओम का हीटिंग कॉइल है उसके अक्रॉस में 20 वोल्ट एसी आ जाता है तो हमें 100 वाट आउटपुट मिल जाता है। तो ये तो एक तरीका ये हो गया। लेकिन एक दूसरा तरीका ये बताता हूँ कि जैसे ये जो स्पीकर वायर है, अब हम क्या करेंगे, जो स्पीकर वायर है, जैसे हमें हमारा यहाँ पर ये चौबीस जीरो चौबीस का ट्रांसफार्मर है, तो हमें यहाँ हमें पता है कि यहाँ पर हमें लगभग 24 वोल्ट के ही आसपास मिल मिल जाएगा स्पीकर आउटपुट पर, फुल लोड पर, फुल वॉल्यूम करते हैं। तो ये जो 24 वोल्ट है, हम एक ट्रांसफार्मर यहाँ पर लेंगे, ये चौबीस चौबीस जीरो चौबीस का मान लेते हैं ट्रांसफार्मर है, आप चाहें तो चौबीस जीरो का भी ले सकते हैं। तो जैसे चौबीस जीरो चौबीस का लिया तो ये चौबीस वोल्ट पर एक ये ग्राउंड लगा दिया मैंने स्पीकर का, और स्पीकर का एक वायर ये चौबीस पे लगा दिया। तो इस तरीके से मुझे यहाँ पर जो प्राइमरी है, यहाँ पर 230 वोल्ट की प्राइमरी होती है। अब ये 230 वोल्ट की प्राइमरी पर मगर आ, मैं अगर यहाँ पर एक 100 वाट का लैंप कनेक्ट कर दूँ, ये 100 वाट 230 वोल्ट का लैंप कनेक्ट कर दिया मैंने, तो ये पूरा फुल ब्राइटनेस के साथ जलना चाहिए। और यहाँ पर मुझे जब ये फुल लोड के साथ जलेगा तो यहाँ पर मुझे 220 से लेके 230 वोल्ट के करीब मिलना ही चाहिए इस टर्मिनल पर। तो अगर ये यहाँ पर 230 वोल्ट मिलता है और ये लैंप फुल ग्लो के साथ जलता है और यहाँ हमने वन किलो हर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी दे रखी है, तो लैंप 100 वाट का है और फुल ग्लो के साथ जल रहा है, मतलब उसके टर्मिनल पर 230 वोल्ट है, तो इसका मतलब वो 100 वाट का लोड ये इसको फीड कर रहा है, मतलब ये एम्पलीफायर बोर्ड के ऊपर 100 वाट का लोड है। ये तो बहुत सीधी सिंपल बात है, इसको तो कोई भी आसानी से समझ सकता है कि अगर मेरा 100 वाट का लैंप है, 100 वाट का लैंप मैंने जैसे 220 वोल्ट पे लगा रखा है तो वो तो डेफिनेटली 100 वाट खा ही रहा है, तो मतलब 100 वाट का लोड इस एम्पलीफायर पर है। ये एक तरीका हो गया। और दोस्तों जैसे मैं आपको बता दूं, ये अगर मेरा एम्पलीफायर 100 वाट में इसे क्लेम कर रहा हूं, तो जो ये मेरा ट्रांसफार्मर है चौबीस जीरो चौबीस, ये 5 एम्पियर से लेके 5 एम्पियर या उससे ज़्यादा का होना चाहिए, मिनिमम 5 एम्पियर तो होना ही चाहिए, तभी ये पूरा लोड उस इस साइड ट्रांसफ़र करेगा। अगर इसे मैं 2 एम्पियर का लगा दूंगा तो ये मतलब 48 वाट का ही हो जाएगा, तो केवल उतना ही लोड इस साइड ट्रांसफ़र कर पाएगा। तो हमारा एम्पलीफायर यहाँ 100 वाट का है, तो इसीलिए मुझे चौबीस जीरो चौबीस मैं 5 एम्पियर का लूँगा, लेकिन मेरे पास यहाँ पर फ़िलहाल 8 एम्पियर का ट्रांसफार्मर है तो वो भी लगा सकता हूँ। यानी कि ट्रांसफार्मर में कोई लॉस ना हो, मतलब मिनिमम होगा लॉस यहाँ पर, और हमें फुल आउटपुट इस लैंप पर मिलेगा।
अब दोस्तों ये एम्पलीफायर का सेटअप है, इसको पावर सप्लाई से जुड़ा हुआ है। अब हम यहाँ पर ले रहे हैं ये एक ट्रांसफार्मर, चौबीस जीरो चौबीस का ये ट्रांसफार्मर है, आठ से दस एम्पियर के करीब रेटिंग देता है ये। तो मैं इसे ठीक है आठ एम्पियर मानता हूँ। और देखिए इसकी प्राइमरी में हमने यहाँ पर एक सौ वाट का लैंप लगा दिया है। देखिए यहाँ पर ये लैंप आप देख सकते हैं, हंड्रेड वाट क्लियरली लिखा हुआ है, हंड्रेड वाट दो सौ तीस वोल्ट। तो चलिए इसकी प्राइमरी कनेक्ट हो गया है। अब ये तो बारह जीरो का है, इसको छोड़ देते हैं। ये बारह जीरो ये प्री एम्प के लिए यूज़ होता है, इसको साइड में कर देते हैं या इधर रख देते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, शॉर्ट नहीं होना चाहिए ये। अब ये है चौबीस जीरो चौबीस, चौबीस जीरो चौबीस, तो हम चौबीस और जीरो, या तो ये जीरो और ये चौबीस के बीच में स्पीकर लगाएंगे, या तो ये जीरो ये चौबीस के ऊपर में। तो चलिए ये दोनों पे लगा देते हैं, इसको कर देते हैं साइड में। अब मेरा स्पीकर टर्मिनल जो है यहाँ से ये हम इसको, ये देखिए ये ग्राउंड से जुड़ गया, ये इधर से जुड़ गया। अब इसको हम इसको सीधा कर लेते हैं, ओके। अभी देखिए सेटअप मैं आपको दिखाऊं तो इसकी प्राइमरी पे ये लैम्प कनेक्ट है हंड्रेड वाट का, और ये ट्रांसफार्मर चौबीस जीरो चौबीस का आठ एम्पेयर का, वो डीसी में कन्वर्ट होके हमारे इस बोर्ड को पावर सप्लाई फीड कर रहा है। ये हमारा बोर्ड, इसके ज़रिए पावर सप्लाई इस बोर्ड को आ रही है। तो चलिए इसको इस तरीके से रखते हैं। तो दोस्तों हमने यहाँ पर मोबाइल लगा दिया है, वन किलो हर्ट्ज़ पर सेट है, और ये ब्लूटूथ के ज़रिए ये वॉल्यूम कंट्रोल से यहाँ से कनेक्ट है। तो चलिए जैसे ही वॉल्यूम कंट्रोल बढ़ाते हैं, देखिए वो लाइट जलना शुरू हो गया। देखिए धीरे धीरे मैं बढ़ा रहा हूँ, देखिए पूरा अभी मैंने ओपन कर दिया है, क्योंकि शायद एक मिनट ऑफ कर देता हूँ क्योंकि यहाँ ये कपड़ा जलने लगेगा। तो चलिए अभी फिर से ओपन करते हैं वॉल्यूम। देखिए जैसे जैसे वॉल्यूम घुमाता हूँ लाइट ऐसे कम ज़्यादा कर, देखिए ये एकदम ईजिली वॉल्यूम के अकॉर्डिंग ही वो वर्क कर रहा है। ये देखिए धीरे धीरे कम करते हैं, धीरे धीरे बढ़ाते हैं, देखिए कम ज़्यादा कम, कोई फेक नहीं, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट जेन्युइन वीडियो है और ये प्योरली लोड टेस्ट है। अब इसके बाद हम लैम्प के ऊपर वोल्टेज मेजरमेंट करते हैं।
ये हमें एसी वोल्टेज मेज़रमेंट करना है। देखिए 200 वोल्ट आ रहा है, एक सौ निन्यानवे से 200 वोल्ट के करीब, और ये लैम्प भी 220 वोल्ट का होता है। तो 100 वाट का लैंप है, अगर इसके हम लॉसेस वगैरह अगर ठीक है 90 वाट के करीब लैंप में पावर कंज्यूम हो रहा है, और जो लॉसेस हो रहे हैं ट्रांसफार्मर इसमें अगर हम लॉसेस पकड़ लें तो हमें टोटल 100 वाट के करीब एग्जैक्ट मिल ही रहा है इसमें आउटपुट पावर, कोई शक नहीं है। अब इसके बाद trangister का हीटिंग अगर मैं देखूं तो देखिए ये हीटिंग इसमें बहुत कम है, ऐसा हीट नहीं हो रहा है, नॉर्मल है। देखिए इस तरीके से नॉर्मल हीट हो रहा है ये। इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पर वन किलो हर्ट्ज़ का frequency फीड हो रहा है। इसके प्राइमरी में भी हम वन किलो हर्ट्ज़ का frequency फीड कर रहे हैं। तो ये जो 12 वोल्ट का जो टैप होता है इस ट्रांसफार्मर में, ये जो 12 वोल्ट का टैप है, यहाँ पर भी हमें वन किलो हर्ट्ज़ का ही मिलेगा। तो हम यहाँ पर एक स्पीकर लगा सकते हैं। देखिए इसमें स्पीकर पर वन किलो हर्ट्ज़ सुनाई देगा आपको। तो दोस्तों आपने देखा वन किलो हर्ट्ज़ का frequency इसमें फीड हो रहा है, स्पीकर पर भी हमने सुन लिया। तो दोस्तों इस तरीके से जब भी, भी कोई एम्पलीफायर फुल आउटपुट load पर चलता है, जैसे फुल आउटपुट पावर पर, तो ये जो फाइव वाट की रेजिस्टेंस होती है ये भी काफ़ी ज़्यादा हीट होने लगती है। अगर इसे मैं छूँ तो ये भी काफ़ी हीट है, लेकिन ये trangister बिल्कुल नॉर्मल है, ऐसा कोई बहुत हीट नहीं है। देखिए अगर मैं पानी की कुछ ड्रॉप इसके ऊपर रखता हूँ तो बिल्कुल नॉर्मल है, ऐसा कोई सब स्मोक वगैरह जो स्टीम निकलता है ओवर हीट की वजह से, वैसा कुछ भी नहीं हो रहा है। लेकिन पानी की कुछ बूंदें इस पे एमीटर रेजिस्टेंस पे रखता हूँ तो कुछ वो वेपर बनाती हैं, थोड़ा ये हीट है। तो इसीलिए दोस्तों पाँच वाट की रेजिस्टेंस भी जो हंड्रेड वाट के आपने आहूजा के जो एम्पलीफायर्स देखे होंगे उसमें जो फाइव वाट की रेजिस्टेंस की जगह वहाँ पर टेन वाट की रेजिस्टेंस लगाई जाती है, क्योंकि जब ज़्यादा लोड होता है तो वो फाइव वाट भी कम पड़ने लगता है।
यानी कि एक तीस पचपन का एक पेयर जो है प्योर हंड्रेड वाट बिल्कुल आराम से दे सकता है। देखिए दोस्तों, मेरे पास ये पूरे ओरिजिनल जेन्युइन trangister है, ये बेल कंपनी के हैं और जो सप्लायर है, जो मुझे सप्लाई करता है, बिल्कुल उस, उसका एक पेयर मैंने यहाँ पर लगा रखा है टेस्टिंग के लिए। आपके सामने ही ये टेस्ट हो रहा है। और मुझे इसमें जैसे जो फेक trangister होता है, जो फेक trangister अगर मैं इतना देर लगाऊंगा तो बहुत ज़्यादा हीट होने लगेगा, उसका जो टॉप केस होता है ये बहुत ज़्यादा हीट होने लगता है और वो तुरंत जल जाता है वो trangister, उतना देर लोड संभाल नहीं पाता है। तो ये कंटिन्यूअस लोड है, इसमें कोई आ, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं फेस हो रहा है। कंटिन्यूअस लोड में ये एम्पलीफायर बोर्ड, ये भी बोर्ड काफ़ी अच्छी तरीके से काम कर रहा है। और इस टाइप के साउंड आउटपुट ट्रांसफार्मर, अगर इस पर साउंड आउटपुट ट्रांसफार्मर लगाए जाएं तो वो भी बहुत अच्छी तरीके से चलेंगे और हॉर्न यूनिट को ड्राइव करेंगे। तो बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस है दोस्तों, मुझे भी इतना बेस्ट परफॉर्मेंस इससे मिलेगा मुझे भी यकीन नहीं था। तो दोस्तों देखिए बिल्कुल हंड्रेड वाट यहाँ पर मिल रहा है। ये देखिए मैं यहाँ से अगर ये बंद करूँगा तो ये लाइट ऑफ हो गया, फ्रीक्वेंसी फीड होना बंद हो गई तो ऑफ हो गया। जैसे ही मैं ऑन करूँगा ये ऑन हो जाएगा। वॉल्यूम कंट्रोल यहाँ पर है, देखिए बिल्कुल हंड्रेड परसेंट जेन्युइन, कोई फेक नहीं है। नहीं तो बंदे बोलेंगे कि लाइट 220 वोल्ट से चल रहा है। तो यहाँ पर ऐसा देखिए बिल्कुल फर्स्ट क्लास एम्पलीफायर से सब कुछ कंट्रोल हो रहा है। और वन किलो हर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी आपने सुन भी ली इस पर। तो दोस्तों अगर आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि अगर क्या हो मैं इसमें 50 हर्ट्ज़ की frequency फीड कर दूं, तो 50 हर्ट्ज़ की अगर frequency फीड कर देता हूं और उसमें अगर मैं कोई सीलिंग फ़ैन जोड़ देता हूं तो वो सीलिंग फ़ैन भी घूमने लग जाएगा, मतलब ये एज ए इन्वर्टर काम करेगा। सीलिंग फ़ैन का लोड 60 से 70 वाट होता है, लेकिन एम्पलीफायर जो होता है वो इंडक्टिव लोड के लिए डिज़ाइन नहीं होता है। सीलिंग फ़ैन एक इंडक्टिव लोड है, यानी कि कॉइल वाला लोड है, तो उस वजह से इसके परफॉर्मेंस में फ़र्क आ सकता है। सिल जो एम्पलीफायर होता है वो प्योरली रजिस्टिव लोड को चलाने के लिए होता है और जो लैंप होता है ये रजिस्टिव लोड है। तो एक लैंप 100 वाट का लोड कंज्यूम कर रहा है और आपके सामने ये एम्पलीफायर पर 100 वाट का लोड है। तो काफ़ी देर से ये लोड चल रहा है, बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस है। ये देखिए अभी यहाँ पर एमीटर रेजिस्टेंस कितना गर्म होती है, अब आप देखिए मैं पानी की कुछ बूंदें रख रहा हूँ।
तो फाइव वाट की एमीटर रेजिस्टेंस जो होती है वो भी काफ़ी गर्म होती है तो उसके ऊपर उंगली रखना मुश्किल हो जाता है। तो जब वो फुल आउटपुट पावर मतलब फाइव वाट का लोड जब उसके ऊपर आता है तो वाकई में उतनी गर्म होती है कि उसको छूना मुश्किल हो जाता है। और एक बात और बता दूँ, जैसे यहाँ पर आप देखते होंगे जहाँ पर 2.2 ओम की रेजिस्टेंस लगी होती है, वो एम्पलीफायर ओरिजिनल नहीं होते, वो trangister फेक होते हैं, जहाँ 2.2 ओम लग गया। 2.2 ओम इसलिए लगाया जाता है कि आपके आउटपुट साइड में लोड ना आए, सारा लोड रेजिस्टेंस पे मतलब शिफ्ट हो जाएगा आधा लोड और आधा इधर आउटपुट पर। तो मतलब जो ओवरऑल जो लोड रेजिस्टेंस है, जैसे चार ओम से ज़्यादा ही रहे, जैसे आपका स्पीकर चार ओम है और 2.2 और ये 2.2 यानी कि चार ओम ये हो गया, तो आठ ओम का जब लोड आ जाता है तो पावर जो है काफ़ी कम हो जाती है। तो ये अभी जो लो, लोड चल रहा है ये दो ओम पे चल रहा है, तो दो ओम पे सौ वाट मिल रहा है। जब आठ ओम पर ये शिफ्ट हो जाएगा तो बीस वाट के करीब रह जाएगा। तो 20 वाट में इस तरीके से जो लोकल trangister होते हैं वो 20 वाट तो आराम से संभाल लेते हैं और आपको लग रहा है कि वो 100 वाट का एम्पलीफायर है वो 100 वाट दे रहा है, लेकिन 100 वाट पावर ऐसे ही नहीं मिलता है। 100 वाट का लैंप मैंने आपको जलाकर दिखाया है, ये बिल्कुल रियल टेस्टिंग है। 100 वाट का रियल आउटपुट पावर आप अपने सामने देख रहे हैं। और यहाँ पर हीटिंग का भी मैं कंटिन्यूस चेक कर रहा हूँ कि कोई हीटिंग का इशू नहीं है। अगर फेक trangister होंगे तो वो जल जाएँगे। देखिए पानी की कुछ बूंदें मैंने इसके ऊपर रखी है, बिल्कुल नॉर्मल हीट हीट नहीं है, इसीलिए उसके ऊपर कोई वेपोराइजेशन नहीं हो रहा है। और यहाँ पर एमीटर रेजिस्टेंस हीट होती है क्योंकि इसके ऊपर लोड है, क्योंकि फाइव वाट का लोड पूरा ले रही है ये। तो इसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर कुछ म्यूज़िक भी प्ले करके देख लेते हैं। दोस्तों इसमें म्यूज़िक प्ले हो रहा है और म्यूज़िक कौन सा प्ले हो रहा है, चलिए इसको स्पीकर लगाकर सुनते हैं इस एट ओम पर। थोड़ा ज़्यादा नहीं चला पाएंगे क्योंकि कॉपीराइट इशू आ जाता है।
सांस में महक रहा रे तेरा गजरा।
तो दोस्तों आपका बहुत बहुत शुक्रिया इस टेस्टिंग के साथ बने रहने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching and have a nice day.